जैसे जैसे हम बड़े होते हैं और काम करना शुरू करते हैं, हमें एक बात बार बार सुनने को मिलती है, कुछ नया सोचो, कुछ हटकर सोचो, think out of the box, जिसे Creativity या रचनात्मकता भी कहते हैं। शोध बताती है कि रचनात्मकता, जिसे हम गुण, प्रतिभा, योग्यता इत्यादि कह सकते हैं, वह विशेषताएँ हैं जो हमें जन्म से ही होती हैं और जैसे जैसे हम बड़े होते हैं रचनात्मकता कम होती जाती है। नमस्कार, मैं हूं सुप्रिया और स्वागत है आपका मेरे चैनल twobrains में। और आज हम बात करेंगे coloring books, creativity and childhood. जब बच्चा बड़ा होना शुरू होता है तब लगभग डेढ़ साल के आसपास स्क्रिबल या आड़ी तिरछी लकीरें खींचना शुरू करता है। देखने वाले को यह अर्थहीन लगे, मगर बच्चे के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसा करने से बच्चे को गति की संवेदना का अनुभव होता है, जिसे अंग्रेजी में एक्टिव काइनेस्थेटिक एक्सपीरियंस कहते हैं। मतलब जब हम कुछ सीखते हुए अपने शरीर, अपनी मांसपेशियों का इस्तेमाल करें। उदाहरण के लिए हम साइकिल चलाना कैसे सीखते हैं? साइकिल पर बैठकर पैडल करके संतुलन बनाते हुए सवारी करते हैं। किसी और के द्वारा बताने पर कि साइकिल कैसे चलाएं, हम साइकिल चलाना नहीं सीख सकते। धीरे-धीरे बच्चे का स्क्रिबलिंग पर नियंत्रण आना शुरू होता है और साढ़े तीन से चार साल की उम्र में वह अपने स्क्रिबल को नाम देना शुरू करता है, जैसे मम्मी, पापा, डॉग आदि। इस चरण में बच्चा अपने मस्तिष्क में तो साफ चित्र बना लेता है, मगर कागज पर उससे उतार नहीं पाता। अंतराल की समझ कम होती है, इसलिए ऑब्जेक्ट्स या तो बहुत पास होते हैं या दूर। रंगों का चुनाव भावात्मक होता है, इसलिए एक हैप्पी डॉग को दिखाने के लिए बच्चे उसमें अपना पसंदीदा रंग भरते हैं, वह रंग जो उन्हें पसंद है, अपितु इसके जिस रंग का कुत्ता होता है। हम माता-पिता अक्सर ये सोचते हैं कि बच्चों को मनोरंजित और प्रेरित रखना हमारा कर्तव्य और जिम्मेदारी है, इसलिए जैसे-जैसे बच्चा बड़ा होना शुरू होता है हम उसके लिए crayons, paint colours, sketch pens and colouring books का ढेर लगा देते हैं। मगर शोध बताती है कि coloring books का इस्तेमाल करने से बच्चे की Creativity कम होती है। ध्यान रहे, मैं यहाँ coloring books की बात कर रही हूँ जिसमें चित्र पहले से बना होता है और बच्चे को सिर्फ रंग भरना होता है। drawing book की नहीं, जिसमें खाली पन्ने होते हैं और बच्चा उसमें अपना मनचाहा चित्र बना सकता है। रचनात्मकता आत्म अभिव्यक्ति का एक रूप है। Creativity is a form of self expression. किसी और के द्वारा बनाए गए चित्र में कलर करने से बच्चे का सेल्फ एक्सप्रेशन कहाँ है? coloring books का इस्तेमाल करने से बच्चों में खुद ड्राइंग करने की इच्छा कम होती है। उन्हें ये लगने लगता है कि हमारी ड्राइंग अच्छी नहीं है, क्योंकि वे अपने द्वारा बनाई गई चित्र की तुलना coloring book में छपी हुई तस्वीर से करने लगते हैं। और ये बहुत सही बात है।
हम में से बहुत से पेरेंट्स कहते हैं कि हम ड्रॉ नहीं कर सकते, मगर ड्राइंग तो हम सभी बना सकते हैं। बस जो हम ड्रॉ करते हैं, वह पुस्तक के चित्र से मेल नहीं खाता और हमें लगता है कि हमारी ड्राइंग अच्छी नहीं है। हम बचपन से अपनी ड्राइंग को बुक की ड्राइंग से जो परफेक्टली प्रिंटेड है कंपेयर करते हैं और तब तक कंपेयर करते हैं जब तक हम अपनी बनाई हुई ड्राइंग से निराश नहीं हो जाते और ये बात मान नहीं लेते कि हम ड्राइंग नहीं कर सकते। शोध बताती है कि coloring books का इस्तेमाल बच्चों की रचनात्मकता के लिए हानिकारक है। स्टैटिस्टिकल डेटा दर्शाते हैं कि बच्चों की Creativity coloring book से प्रभावित होती है। ऐसा ही एक एक्सपेरिमेंट किया गया रसल एंड वॉगमैन द्वारा। इसमें बच्चों को बर्ड का चित्र बनाने के लिए बोला गया। फिर उन बच्चों को एक coloring book दी गई जिसमें बर्ड का चित्र था और उसमें रंग भरना था। अब इन बच्चों से फिर से बर्ड का चित्र बनाने के लिए बोला गया और नतीजा ये आया कि तिरसठ फ़ीसदी बच्चों ने इस बार बर्ड किताब में दी गई बर्ड के अनुसार बनाई, ना कि अपनी पहले वाली रचनात्मकता के अनुसार। इस चित्र में हम एक्सपेरिमेंट में हिस्सा लेने वाले एक बच्चे की बर्ड की ड्राइंग को देख सकते हैं। फिगर ए दिखाता है बच्चे की पक्षी की कल्पना coloring book इस्तेमाल करने से पहले। फिगर बी दिखाता है coloring book के पक्षी जिसमें बच्चे को कलर करने के लिए बोला गया। फिगर सी coloring book में कलर करने के बाद बच्चे की बर्ड की ड्राइंग को दिखाता है। और आप देख सकते हैं फिगर ए में बच्चे ने बर्ड की हर डिटेल का वर्णन किया है, जैसे उसके पंख, पूंछ, आंख और चोंच। वहीं फिगर सी में उसने अपनी मूल सृजनात्मकता को खो दिया है। इस वीडियो से मैं ये नहीं कह रही कि आप बच्चों की coloring एक्टिविटी को ही बंद कर दें, क्योंकि बहुत बार बच्चे अखबार में दिए गए चित्र में कलर करते हैं या भाई बहन की पुरानी पुस्तकों पर। मगर हाँ, हम एज पेरेंट्स बच्चों को फोर्स ना करें coloring books यूज़ करने के लिए। बहुत से पेरेंट्स एंड टीचर्स मानते हैं कि colouring books hand eye coordination सिखाती हैं और बाउंड्री लाइंस में कलर करना सिखाती हैं, जो लिखना सीखने के लिए काफ़ी ज़रूरी है। मगर हैंड आई कोऑर्डिनेशन तो बच्चे और भी एक्टिविटी से सीख सकते हैं और लिखना सीखना तो एक डेवलपमेंटल माइलस्टोन है, जिसको विकसित होने के लिए पेरेंट्स को बच्चों को पर्याप्त समय देना चाहिए। धन्यवाद।